स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों आज की जो वैकेंसी आई है वो आई है NATS के पदों के लिए, ठीक है। NATS में Trainee का जो पद होता है उसके लिए ये वैकेंसी सारी आई है, ठीक है। अब ये जो NATS के पद हैं इसमें जो वैकेंसी है वो किन किन डिपार्टमेंट्स के लिए है, इसमें क्वालिफिकेशंस क्या है, तो मैं आपको बता दूं इसमें बीटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और इसमें एक लाइब्रेरी साइंस होता है, ठीक है, लाइब्रेरी साइंस उससे जो पढ़े हुए हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उन सब का इसमें पोस्ट दिया गया है। अब इसके लिए जो स्टाइपेंड है वो स्टाइपेंड क्या होगा वो जानकारी मैं आपको अंदर में दूंगा, जिसमें मैक्सिमम स्टाइपेंड आपको मिल जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो वैकेंसी है ये वैकेंसी उन स्टूडेंट के लिए ज़्यादा बेहतर है जिन्होंने अभी पिछले तीन चार सालों में बीटेक या डिप्लोमा या लाइब्रेरी साइंस से ग्रेजुएशन कर रखा है और प्रिपरेशन में है और जॉब की तलाश में है, तो उनके लिए एक बहुत अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि इसमें काम करें। इसमें काम करने से उनको एक वर्किंग एक्सपीरियंस भी मिलेगा और इसका कहीं ना कहीं फ़ायदा आगे भी मिलेगा और अपनी जीविका चलाने का एक ज़रिया उनको मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ठीक है। तो एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, इसको आप इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए आगे हम इस वैकेंसी को पूरी तरीके से डिस्कस करेंगे कि इसका इंटरव्यू वगैरह कब होगा, कैसे होगा, ये सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में पूरा देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो को। देखिए, Sitamarhi Institute of Technology जो है यहाँ से आया है, वैकेंसी अनाउंसमेंट है, जिसमें जो है Sitamarhi institute of technology Sitamarhi ने इनवाइट किया eligible candidate for NATS trainee for the following departments. किन किन डिपार्टमेंट्स के लिए है? पहला department, department of mechanical engineering, civil engineering, computer science engineering और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपका बीटेक या बीई होना चाहिए उसी ब्रांच में जिस ब्रांच में इनको चाहिए, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, सिविल इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। इसमें तीन वैकेंसी है और आपको स्टाइपेंड जो होगा पर मंथ वो मिलेगा फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हजार रुपये का। उसके बाद है department of mechanical, civil, CSE, double E, वही चीज है। इसमें आपको डिप्लोमा चाहिए मैकेनिकल, सीई, सीएसई और डबल ई में, ठीक है। इसमें भी तीन वैकेंसी है, लेकिन इसमें जो स्टाइपेंड मिलेगा डिप्लोमा डिग्री पे आपको वो टेन थाउजेंड पर मंथ का मिलेगा। और तीसरा वैकेंसी लाइब्रेरी साइंस का, अगर आप ग्रेजुएट हैं लाइब्रेरी साइंस से तो इसके लिए एक वैकेंसी और इसमें आपको पंद्रह हजार रुपया मिलेगा। अब देखिए आगे जो है इसके बारे में और भी जानकारी है, वीडियो को पूरा देखना है आपको। देखिए ये यहाँ पे जो कैंडिडेट है उनको वॉक इन इंटरव्यू में अपियर होना तेरह दस दो हजार तेईस फ्राइडे के दिन, ठीक है। रिपोर्टिंग टाइम सुबह दस बजे होगा। कहाँ होगा ये इंटरव्यू आपका? तो Sitamarhi institute of technology, Sitamarhi, Gausiapur, Rasulpur, Dumra, Sitamarhi eight four double three zero two. Contact person का नाम यहाँ पे दिया गया मिस्टर आयुष राज, प्रोग्रामर है, इनका मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत हो, परेशानी हो तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई आपको वैकेंसी जो एडवर्टीजमेंट पेपर में आया है। अब मैं आपको लेटर दिखाता हूँ कि उस लेटर के माध्यम से आप देखिए कि इसमें और क्या-क्या जानकारी दी गई है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट नोट्स हैं और ये लेटर कब रिलीज किया गया है, क्या ये ऑथेंटिक वैकेंसी है या नहीं। तो देखिए दोस्तों, ये लेटर रिलीज किया गया 29/9/2023 को। इसमें भी वही सारी बातें लिखी हुई जो भी मैंने जस्ट आपको बताया है, लेकिन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स दिए हुए हैं। उस नोट्स को आपको देखना बहुत जरूरी है कि उसमें हमें जो इंटरव्यू देना है उसके लिए किन-किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी और इसका प्रोसीजर कैसे होगा, ये सारा चीज इस लेटर में इन्होंने दिया है जो कि एडवर्टीजमेंट में नहीं बताया गया है। ठीक है, तो मैं उसको भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल साहब का साइन भी है, ठीक है, यहाँ पे प्रिंसिपल Sitamarhi का साइन है और ये नोडल ऑफिसर का साइन है। अब देखिए नोट्स, पहला नोट्स है कि it is mandatory for the candidate to have valid NATS student ID. तो आपको एक वैलिड NATS स्टूडेंट आईडी बनाना होगा NATS के वेबसाइट पे जाके। ठीक है, तो आपके पास वैलिड NATS आईडी होगा तभी आप इस पोस्ट के लिए eligible हैं। वो आसानी से बन जाता है, NATS पे जाइए या गूगल पे टाइप कीजिए NATS आईडी, क्रिएट आईडी, आपको आ जाएगा, वो उसको आप कर सकते हैं। दूसरा कि जो कैंडिडेट है वो आएंगे अपना सीवी लेके, करिकुलम वाइटे जिसको बोलते हैं, एक सेट जेरोक्स कॉपी होना चाहिए, सारे एकेडमिक और रिजर्वेशन सर्टिफिकेट के साथ आपका वैलिड आईडी प्रूफ और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए वेरिफिकेशन के लिए। मैं बताऊंगा आगे कि कौन-कौन डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है। तीसरा है कैंडिडेट्स जो है पास आउट होने चाहिए डिग्री, डिप्लोमा या इन लास्ट फाइव ईयर, पिछले पांच सालों में पास होना चाहिए। जैसे कि मैंने बताया पिछले चार पांच सालों में अगर आप पास किए हैं तो आप इसके लिए eligible हैं। चौथा है कि there is no provision of T A D A for interview. Interview जो देने जाइएगा उसके लिए आपको आने जाने का यात्रा भत्ता, रहने खाने का पैसा नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है कि रिजर्वेशन पॉलिसी जो है कि Bihar गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से ही आपको मिलेगी। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि डॉक्यूमेंट्स जो है कौन-कौन से चाहिए। तो दोस्तों देखिए, डॉक्यूमेंट्स में आपको टेंथ से लेके बीटेक तक जितना भी आपका मार्कशीट है, मार्कशीट है या आपका सर्टिफिकेट है, ठीक है, सर्टिफिकेट है, ये आपको टोटल होना चाहिए। और अगर आप Bihar के रहने वाले हैं तो आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, और अगर ओबीसी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, और अगर आप एससी एसटी कास्ट से तो सिर्फ कास्ट सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। इन सब का आपको एक सेट जेरोक्स कराना है, ठीक है, और एक आपको ओरिजिनल पूरा रख लेना है। उसके बाद दो आपको फोटो रखना है पासपोर्ट साइज करंट, और उसके बाद आपको आधार कार्ड या आपके पास अगर पैन कार्ड है या आपके पास वोटर आईडी कार्ड है या ड्राइविंग लाइसेंस है तो वो आपको original plus xerox, original plus xerox, वो सारे डॉक्यूमेंट्स को भी आपको रखना होगा, लेके जाना होगा। तेरह दस दो हजार तेईस को इसका इंटरव्यू है, सुबह दस बजे से Sitamarhi Institute of Technology में, वहां जाके आपको उसका इंटरव्यू देना है और आपको इसमें ज्वाइनिंग मिलेगी। एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है वर्क करने के लिए, Freshers के लिए, ताकि आप इसका फ़ायदा उठा सकें। और इसको अगर आप इस सब डिपार्टमेंट से मतलब बिलोंग नहीं करते हैं तो उन लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए जो इसके लिए eligible हैं, जो इसकी योग्यता को रखते हैं। Thank you very much.